Hello friends, welcome to my channel Megha's health and beauty corner. पेट में गैस बनना बहुत ही आम बात है, लेकिन कई बार इसकी वजह से दोस्तों सीने में दर्द होने लगता है। गैस भयंकर तरीके से हमारे सर में चढ़ जाती है, उल्टियाँ तक आने लगती हैं। अगर आपको भी गैस बहुत ज़्यादा बनती है और आपके इसके लिए बहुत सारी दवाइयाँ भी लेते हैं तो बिल्कुल बंद कर दीजिए, क्योंकि ये जो बीमारी होती है, गैस बनना जो होता है, उसको आप घरेलू उपाय के द्वारा भी ठीक कर सकते हैं और ये जड़ से भी ख़त्म हो सकती है। गैस बनने से पेट फूलने लगता है और पाचन संबंधी दिक्कतें होने लगती हैं। अगर आपको ज़्यादा गैस बनती है तो इसे बिल्कुल भी हल्के में ना लें, क्योंकि इसकी वजह से आपको पेट की बड़ी-बड़ी बीमारियां भी हो सकती हैं। पेट फूलना और गैस बनने पर आप घर में ही मौजूद चीज़ों से अपना इलाज कर सकते हैं और इस बीमारी को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक रेमेडी लेकर आई हूँ जिसके इस्तेमाल से आपकी गैस की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इस रेमेडी को बनाने के लिए दोस्तों में बहुत अधिक चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, केवल घर में मौजूद चीज़ों से ही ये रेमेडी तैयार हो जाती है और इससे आपकी गैस बनना, जलन होना, मरोड़ उठना या फिर acidity जैसी समस्याएं जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। और इसको बनाना बहुत ही आसान है, डेली आपको इसका सेवन करना है। सबसे पहली चीज़ जो हमें चाहिए दोस्तों वो है अदरक। अदरक में बहुत सारे ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो पेट में acidity को कम करते हैं, एसिड्स को न्यूट्रल करने के काम आते हैं और पाचन क्रिया को दुरुस्त करने के लिए अदरक बहुत ही फ़ायदेमंद माना जाता है। इसलिए अदरक पाचन क्रिया को बहुत ही सही कर देता है। तो इसमें हम अदरक का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि गैस पास करने के लिए भी अदरक बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अदरक को कद्दूकस करके हमें इसका जूस निकालना है। एक चम्मच के करीब हमें इसका रस चाहिए, क्योंकि इस रेमेडी में केवल हम एक चम्मच रस का एक बार में इस्तेमाल करेंगे। दूसरी चीज़ दोस्तों जो हमें चाहिए वो है नींबू। नींबू का रस लेने से गैस की प्रॉब्लम नहीं होती है और डाइजेशन भी आपका ठीक रहता है। खाने के बाद जब भी पानी पिए उसमें आधा नींबू निचोड़ लें। दिन भर में आठ से दस बार पानी पीते हैं तो कम से कम दो से तीन बार नींबू ज़रूर डालें, इससे आपका डाइजेशन बिल्कुल ठीक रहता है। तो नींबू का इस्तेमाल भी हमें इस रेमेडी में करना है। तीसरी चीज़ दोस्तों जो हमें चाहिए वो है काला नमक। पेट में दर्द हो, मरोड़ हो, उन सभी के लिए काला नमक बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। काला नमक जोड़ों में दर्द या अकड़न की समस्या को भी कम करने के लिए फ़ायदेमंद माना जाता है। सलाद हो या अन्य खाने की चीज़ें, उसमें हम काले नमक का उपयोग ज़रूर करते हैं। ये गैस और कब्ज जैसी समस्या को कम करता है। काला नमक हमारी पाचन क्रिया को दुरुस्त रखता है। तो आज हम इन तीनों चीज़ों के इस्तेमाल से ही रेमेडी को बनाएंगे और इसके लेने के तरीके को भी हम जानेंगे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैंने अदरक का एक चम्मच रस लिया है, तो इसमें मैं एक चम्मच के करीब ही नींबू का रस ऐड कर दूंगी।
ये नींबू में एक चम्मच से ज़्यादा रस है तो हम बस इतना ही नींबू इसमें ऐड करेंगे। और ये जो बीज आ जाते हैं दोस्तों, इनको आप हटा दें। देखिए, बीजों को मैंने हटा दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दोस्तों आधा चम्मच के करीब काला नमक। सभी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। बस देखिए दोस्तों, रेमेडी हमारी बनकर तैयार हो गई है। इस रेमेडी का बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों। और अब जान लेते हैं इसके लेने का तरीका। जब भी आप दोपहर में और रात को खाना खाएं, उसके बाद आप इसका सेवन ज़रूर करें। उसके आधे या पंद्रह मिनट बाद आप इसको पी लें। चाहे तो आप इसके बाद थोड़ा सा गुनगुना पानी भी ले सकते हैं और चाहे तो आप इसको ऐसे भी ले सकते हैं। ये खाना खाने के बाद अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपको कोई भी गैस की कब्ज और acidity की समस्या नहीं होगी और आपका जो पाचन क्रिया है धीरे धीरे बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगी। तो दोस्तों, इस रेमेडी को आप ज़रूर इस्तेमाल करें और वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। इसको लेना आपको एक चम्मच है, एक चम्मच दोपहर को, एक चम्मच शाम को।